Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये हमारी एक वीडियो सीरीज चल रही है आने वाले सभी Pharmacist एग्जामिनेशन को लेकर, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, railway pharmacist, AIIMS pharmacist, DSSB या फिर सीजीएचएस, किसी भी Pharmacist Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये सभी वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आज का वीडियो पार्ट टू यानी कि ये सीरीज चल रही है, इस वीडियो लेक्चर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, ध्यान से सुनना और लास्ट में आप लोगों के लिए भी एक सवाल। Welcome to my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अब से आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जहां Pharmacist Exam की प्रिपरेशन, टेस्ट, Study Material सब कुछ अवेलेबल। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो क्वेश्चन नंबर इलेवन से। आप सभी जानते हैं ये पार्ट टू है। पार्ट वन आपको इस वीडियो के एंड में इधर की तरफ मिल जाएगा। सर कम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं बट क्वालिटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपको मेन एग्जामिनेशन जितने भी आपके आने वाले हैं उनमें हेल्पफुल होने वाला है। तो कंप्लीट वीडियो को सुनिएगा, डेफिनेटली चुनिंदा क्वेश्चन को हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर इलेवन आप देख पा रहे हैं, which antiviral drug is found to be useful in Parkinson disease, यानी कि ऐसी कौन सी एंटीवायरल ड्रग है सर इनमें से जो कि पार्किंसन डिजीज में भी काम आती है। ये आपका क्वेश्चन केरला Pharmacist एग्जामिनेशन में आया है। सर सीधा सीधा आंसर यहाँ पे आ रहा है, ये नहीं ये नहीं सर, यहाँ पे जो आंसर है वो आपका क्वेश्चन नंबर डी, मतलब ऑप्शन नंबर डी आप देख पा रहे हैं। एमेंटाडीन जो है एक ऐसी ड्रग है antiviral which are use in anti Parkinson, मतलब पार्किंसन में भी वो काम आती है। आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व इस थर्ड जनरेशन, मतलब इनमें से ऐसी कौन सी इंट्रा यूट्राइन डिवाइस है जो कि थर्ड जनरेशन की है। यानी कि सर यहाँ पे जितनी भी ये डिवाइस दे रखी है, हम सभी जानते हैं सर इंट्रा यूट्राइन डिवाइस होती क्या है। सर एक मेडिकेटेड डिवाइस होती है जो कि फैमिली प्लानिंग के लिए यूज आती है, यानी कि सीधा सीधा मतलब ये है कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो है जिसको आप बोल सकते हैं। तो पुराने जमाने से ये चलता आ रहा है जिसमें कि एक मेडिकल डिवाइस से की हेल्प से हम कॉन्ट्रासेप्टिव मतलब फैमिली प्लानिंग की मतलब ट्रीटमेंट को करते हैं। तो यहाँ पे कौन सा है सर, ये लूप जो है ये फर्स्ट जनरेशन का है, यानी कि जैसे जैसे समय निकलता जा रहा है, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे इन सभी चीज़ों में भी बहुत ही एडवांस जो है डिवाइसेस आ चुकी है। सर कॉपर टी, इसका नाम आपने सुना होगा, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इसका नाम ही सुना होगा, तो काफ़ी ये भी टिक करके आगे बढ़ गए होंगे। नोवा सेवन और लास्ट है आपका प्रोजेस्ट्रेट। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आ रहा है sir, option number D progesterone जो है वो इसका आंसर होगा। सर कैसे, तो यहां पे मैंने एक्सप्लेनेशन भी दिया है। देखिए थर्ड जनरेशन है ना, हार्मोन रिलीज आईयूडी बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं IUD, such as progesterone and L N G twenty release a progesterone which is make to uterus unsuitable for sperm survival and embryo implementation. मतलब कि ये सभी जो है वो आपकी एक फैमिली प्लानिंग के लिए यानी कि कॉन्ट्रासेप्टिव के लिए यूज आती है, जिसमें कि थर्ड जनरेशन जो है वो प्रोजेस्ट्रेट और एल एन जी ट्वेंटी जिसको हम यूज करते हैं। ठीक है जी, सिंपल है बट बहुत ही ध्यान में रखने वाला है क्योंकि काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट सवाल बनते हैं इनमें से जो कि हाल ही में रिसेंटली यूज होते हैं। क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं question number thirteen, the perfume derived from animal source are known as, है ना। तो ऐसे पदार्थ जो कि परफ्यूम में हम ऐड करते हैं जो कि एनिमल सोर्स है ना, एनिमल से पाए जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? एसेंशियल ऑयल नहीं है, फिक्सेटिव इसका आंसर जो है वो होने वाला है। सर फिक्सेटिव क्या होते हैं? सर ये एक ऐसे एनिमल डिराइव्ड प्रोडक्ट है जिससे कि कोई भी परफ्यूम है, कोई भी सेंट है जिसकी लॉन्ग लास्टिंग जो है वो फ्रेग्रेंस जो है बनी रहती है, इसलिए हम ऐड करते हैं। और क्योंकि ये एनिमल से हम प्राप्त कर रहे हैं इसलिए इसकी रेट मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत आपने सुना होगा महंगे महंगे परफ्यूम आते हैं क्योंकि उसमें वाकई में कुदरती एक ऐसा परफ्यूम मतलब लॉन्ग लास्टिंग सुगंधिता कंपाउंड जो है वो प्रेजेंट है। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। Sir Bitot spot in children due to deficiency और और ये एग्जाम है आपका ESIC हाल ही में एग्जामिनेशन हुआ उसमें से ये क्वेश्चन है। सर बिटोट स्पॉट जो है वो किसकी डेफिशिएंसी से होता है चिल्ड्रन में? सर आयरन की, जिंक की, विटामिन ए और विटामिन बी। तो सिंपल सा सवाल था भैया, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सर इसका आंसर क्या हो जाएगा? सर विटामिन ए जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। सर किस हिसाब से ये आंसर मिलेगा? तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस बायोकेमिस्ट्री वाली पीडीएफ में, और यहाँ पे आप सीधा सीधा देख पा रहे हैं तीस नंबर मतलब सिस्टमेटिक वे से सारा सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। विटामिन ए, विटामिन डी सबके बारे में बहुत अच्छे से लिखा हुआ है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डेफिशिएंसी है ना, डेफिशिएंसी डिजीज में सीधा सीधा यहाँ पे बिटॉट स्पॉट आपने अगर पढ़ा होता, बहुत अच्छे से अगर पढ़ा होता हमारे Study Material से, तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे टू the point question जो है वो मिल जाते। आप सभी जानते हैं मित्रों, जितने भी पुराने पेपर आप देखेंगे उन सभी को मद्देनजर रखते हुए हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे one of the best study material available है, जिसकी पीडीएफ अभी सैंपल मैंने आपको दिखाया। एज पर एग्जाम को देखते हुए जो भी स्टूडेंट रेलवे, डीएसएसबी, AIIMS किसी की एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। अगर आप इंटरेस्टेड है, जेन्युइन तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली चेक करें। आपको यहाँ पे एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं टू the point, अगर इसको ढंग से पढ़ लिया तो डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर करेंगे आने वाले किसी भी Pharmacist Exam में। विटामिन ए की कमी से होता है, यानी कि आपकी आंख में है ना, किसी भी चिल्ड्रन की आंख में जो है एक स्पॉट बन जाता है जिसे कि हम बिटोट स्पॉट बोलते हैं, जो कि विटामिन ए की कमी की वजह से बनता है। नेक्स्ट आप देख रहे हैं Brunner gland are found in.
इसरो Pharmacist 2024 फरवरी में जो एग्जाम हुआ उसका ये क्वेश्चन है। सर ब्रूनर ग्लैंड जो है वो कहाँ पाई जाती है, पाई जाती है सॉरी, म्यूकोसा इसोफेगस में, सर इंटेस्टाइन में, सर स्टोमक में या फिर ड्यूडिनम में। तो भैया इसका आंसर क्या हो गया सर, ड्यूडिनम में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है सर, ड्यूडिनम में पाई जाती है। हम सभी जानते हैं ड्यूडिनम जो है वो कहाँ पाया जाता है, आपने एचएपी में बहुत ही अच्छे से। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 16, ध्यान से देखिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं जिसमें कि स्टूडेंट गलती करता है। क्या क्वेश्चन है देखिए, डैश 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 ड्रॉप, क्या है, drop are use in otic cavity. Sir otic cavity जो है वो क्या है सर, तो काफी सारे स्टूडेंट हड़बड़ाहट में क्या बोलेंगे सर ऑप्टिक, सर सीधा सीधा आई दिख गई और आंसर आगे बढ़ के आगे चल गए। नहीं भैया, ओप्टिक कैविटी जो है भैया कहाँ होती है सर, नेजल में नहीं, ईयर में, जी हाँ ईयर में होती है आपकी। तो इसका आंसर आपका क्या हो गया सर, ऑप्टिक कैविटी कहाँ होती है, ईयर में होती है। तो किसी भी क्वेश्चन को जब आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमारे पास समय कम होता है, थोड़ी उतावल होती है, तो उसको ध्यान से पढ़ें, समझेंगे तो जरूर आपके पास आंसर सही से मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 आप देख पा रहे हैं, which vitamin often refer to as a sunshine vitamin. क्या है, ध्यान से सुनना, sunshine vitamin because the body can produce it when the skin expose to the sunlight. तो ध्यान रखना, काफी सारे स्टूडेंट यहाँ पे, हालांकि बहुत ही इजी है मैं खुद मानता हूँ, बट यहाँ पे काफी सारे स्टूडेंट जो जवाब देते हैं वो है विटामिन ई, जबकि विटामिन ई इसका आंसर नहीं है सर, विटामिन डी है। ध्यान रखना सनशाइन विटामिन है ना, ध्यान रखना सनशाइन विटामिन बोले तो विटामिन डी इसका आंसर जो है होने वाला है। ये भी AIIMS फार्मा का एग्जामिनेशन आपका क्वेश्चन में से आया हुआ है। देख पा रहे हैं question number 18, household remedies are listed in which schedule of drug and cosmetic act. Sir AIIMS pharma chemist का ये एग्जामिनेशन है। शेड्यूल जी के, शेड्यूल एच एम, पी एन, कौन सा आंसर हो जाएगा? सिंपल है सर, शेड्यूल जी में होम रेमेडीज लिस्टेड जितनी भी होती है वो हाई है, शेड्यूल जी और शेड्यूल के में। इन ऑप्शन से हमने करेक्ट आंसर जो है वो लगा दिया। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं ये भी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है, बट याद रखना इससे और एक क्वेश्चन बनेगा। सर लासा का मतलब क्या है? Look like and sound like, मतलब ऐसी काफी सारी दवा है जो सारी दवा है जो बोलने में भी सिमिलर है और साउंड में भी सिमिलर है, बल्कि उनकी डिजीज जो है वो अलग अलग, मतलब कोई डायबिटीज में यूज आ रही है तो कोई एंटी हाइपरटेंशन में यूज आ रही है। तो ध्यान रखना लासा का मतलब क्या होता है, लुक लाइक साउंड लाइक। यहां तक समझ में आ गया। अब आप लोगों को एक एग्जाम्पल बताना है कोई ऐसी ड्रग का जो कि लुक लाइक और साउंड लाइक है। ध्यान रखना, कमेंट जरूर करें अगर आपको आ रहा है तो, ठीक है जी, अगर आपको आ रहा है तो। ये भी आपका Pharmacist एग्जामिनेशन का सवाल था। क्वेश्चन नंबर 20 लास्ट आप देख पा रहे हैं, सोडियम बेंजोएट जो है वो किस में यूज करते हैं, किस हिसाब से यूज करते हैं? तो भैया सोडियम बेंजोइट जो है वो प्रिजर्वेटिव हम एज ए यूज करते हैं। सर एक और सवाल यहाँ पे सेंट्रल यूनिवर्सिटी था कि सर सोडियम बेंजोइट जो है उसका एनालिसिस किस टाइट्रेशन से करते हैं? तो भैया नॉन एक्वस टाइट्रेशन से सोडियम बेंजोइट का एनालिसिस हम करते हैं। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, non aqueous acid base titration से। चलिए जी नेक्स्ट लास्ट आता है, ये जो सवाल है वो आप लोगों के लिए है। इसका सवाल का जवाब जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि which deficiency cause beri beri. काफ़ी स्टूडेंट्स सोच रहे हैं सर ये तो सिंपल है, विटामिन बी की कमी से होता है, बट यहाँ पे हालांकि सबको आता होगा, बट यहाँ पे ध्यान रखना है, अगर आपको जेन्युइनली याद है तभी बताना, सर विटामिन बी था, ट्वेल्व था, टू था या वन था, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन है, तो इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि मुझे भी पता चले कि भैया किस हिसाब से आपकी एग्जामिनेशन तैयारी चल रही है। हालांकि ये क्वेश्चन थोड़ा इजी था, बट अगला जब भी इसका सीरीज आएगा नेक्स्ट, उसमें एक ऐसा बढ़िया क्वेश्चन ला के दूंगा तो आपको उसको सर्च करने पे मजबूर हो जाओगे। आपको आज का वीडियो जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। देखिए मित्रों, काफ़ी सारे पी वाई क्यूज हैं, बट उनमें से सेलेक्टिव को सेलेक्ट करना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखते हुए सेलेक्ट करके आपके साथ डिस्कस करना, ये सीरीज़ को अगर आप पसंद कर रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आने वाले समय में और भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, कम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे बट क्वालिटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कीप वॉचिंग, स्टे ट्यून। और हाँ, ये भी बताना कि इन दस में से आपको कितने सवाल सही आ रहे थे। तो जैसा आपका मार्क बन रहा है, जैसे कि सर मेरे छः दस में से सही हुए, तो ज़रूर बताएं ताकि पता चले कि किस हिसाब से आपका लेवल जो है वो एग्ज़ाम का, पढ़ाई का चल रहा है। कमेंट में ज़रूर बताना, अच्छी ईमानदारी से बताना। Keep watching, stay tuned.